दोस्तों, लोगडाउन होने के बाद से इंसानों की जिंदगी बहुत बदल गई है। किसने सोचा था कि एक दिन ऐसा भी आएगा जब इंसान अपने घरों में कैद रहेंगे और जानवर रोड पर बिना किसी भैके चलते दिखेंगे। चीन से आया वाइरस ने यकीनन कई देशों को पूरी तरह से बरबाद कर दिया है। लेकिन ये भी सच है किस वाइरस ने हमें बहुत कुछ नया सिखा भी दिया है। अज इस धर्ती पर सबसे चौड में रहने वाला इंसान अपने घरों में जरूर कैद है। लेकिन बाकी जीव जनतु बहुत खुश न जरा रहे हैं। अज प्रकृत्ती मुस्कुरा रही है। अज नदियों का पानी अचानक ही साफ हो गया है। अज दिन भर पक्षियों के सूरी लिए आवाज हमारे कानों में आती रहती है। दोस्तों आज की हम अपनी इस वीडियो में आपको दिखाने जा रहे हैं कुछ ऐसी तस्वीर हैं जिसे देखने के बाद आपको भी लगेगा कि दुनिया के कुछ जगे हैं अब पूरी तरह से बदल गई हैं। लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटे से रिक्वेस्ट अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा वहीं अगर आप इस वीडियो को फेस्बुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक भी कर दीजेगा। भाई कोई भी भागेगा। यह जाइनवर होता ही है इतना खतरनाक। देखिए कैसे यह उस आदमी की तरह भागा। एक ही जटके में जितने भी लोग सड़क पे इदर उदर घूम रहे थे वो सब अपने अपने घरों के अंदर चले गए। यह गैंड़ा तो पूलस वालो इस बीच पे अंड़ा देने के लिए पहुँचे। क्या किसी ने सोचा था कि हिंदुस्तान में भी कभी इस तरह का नजारा देखने को मिलेगा। दोस्तों इन कच्छूओं ने गहिर मानता और रिशिक कुल्या में 6 करोड के असपास अंड़े दिये। इससे पहले यही सम पे मोर इस तरह से जूमते नजर आएंगे। यहां तो पहले सिर्फ गाड़ियां इन गाड़ियां नजर आते थी। लोग चलते रहा करते थे। लेकिन लॉकडाउन के बाद से सब कुछ बदल गया है। अब दिल्ली की सड़कों पे जानवरों का दब दबा है। यहां सु प्रकृति की आज जीत हुई है। दोस्तों आप हमें कॉमेंट करके अपनी राय दे सकते हैं। पीच घुमती भी नजर आ रही है। हलें कि जब लोगों नहीं से देखा थो यह भाग गए। नमबर फाइव। सपनों की नगरी मुंबई जहां जैनवर तो छोड़िये इंसानों के लिए भी जगा नहीं थी। वहां आजकल समंदर में अलग ही नजारे देखने को मिल रह किया। उन्होंने लिखा था कि मुंबई के मरीन ड्राइव पे एक साथ बहुत सारे डॉल्फिन्स आ रहे हैं और समुदर में मस्ती कर रहे हैं। देखिए ज़रा इस वीडियो को कैसे डॉल्फिन कूटती भी नजर आ रही है। यह मुंबई ही है मेरे दोस्त। इस नजार था जब यहां भी रोड पे सिर्फ गाड़ियां ही नजर आती थी। लेकिन अब चीज़ें बदल गई हैं। रोड पे हतरा फिरन ही हिरन। यह नजरा यह बताने के लिए काफी है कि इनसानों ने किस तरह से इस धर्ती पर अपना हक जाता रखा था। आज इनसान बंध है और जानवर हर जगा घूम रहे हैं। इससे पहले आपने किसी नीलगाय को कब देखा था। अब हमें कॉमेंट करके बताए सकते हैं। दूस्तों क्या आपने कभी मालाबार सेवेट का नाम सुना है? नहीं सुना होगा क्योंकि इस जैनवर को विलॉप्त माना जा रहा था। आखरी बार ये जैनवर 1990 में देखा था यानि कि 30 साल पहले। लेकिन लॉक्डाउन का इफेक्ट देखिए कैसे ये जैनवर फिर से बाहर आ गया है। ये विडियो भी भारत के किसी वन्य अधिकारी नहीं डाला है। कैसे ये जैनवर रोड पे बेख़ौफ चल रहा है। इंग्लेंड भी इस महमारी की चपेट में है। लाखो लोग बिमार पड़े हैं और ऐसे में लोग अपने घरों में कैद हूँ तो सडकों पे ये जंगली बकडियां घूमने आ गई। जिया दोस्तों लंदन का नजारा है ये जहाँ एक साथ कई सारी बकडियां सडकों पे आपको घूमती फिरती नजार आएंगे। बताने की ज़रत नहीं है। हजारों के संख्या में लोग इस बैमारी के वज़ा से मारे गए हैं। तबी तो पूरे देश में कर्फियू लगा दिया गया है। लेकिन ये कर्फियू पक्षियों और जानवरों के लिए थोड़ी नहीं। तबी तो सारे बतक एक साथ एरान क एक एरपोर्ट को देखने निकल पड़े। हो सकता है इन्हें फ्लाइट देखने का शौक हो। हैगी नहीं दोस्तों अब हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों वाइरस के कहर से बचने के लिए दुनिया भर के तमाम देशों में लॉगडाउन लाग हो है। सड़कों पे वहाँ नजर नहीं आते, malls, markets, tourist places, trains, planes, सभी चीज़ें पूरी तरह से ठप पड़े हैं। लोग अपने आपको बचाने के लिए और वाइरस के संक्रमन को फैलने से रोकने के लिए घरों में कैद हैं। ऐसे में प्रकृति के अजीबो गरीब नसारे देखने को मिल रहे हैं। आज आस्मान इतना साफ हो गया है कि पंजाब के जालंधर से हिमाले का पहार दिखाई देने लग गया है। यकीन नहीं होता तो ये देखे। ये सब तब संभब हो पाया है जब सड़कों पे गाड़ियों की आवाजाही पूरी तरह से बंध है। सिर्फ जरूरी इका दुका वाहन ही चल रहे हैं। इनमें अंबुलिंस और पुलिस की ही गाड़ियां शामिल है। दुनिया के कहीं हिस्सों से वायू प्रदूशन, जल रही हैं। एक तरफ तो लगातार वायरस के नए-ने मामले सामने आने के कारण लोगों को अपने जीवन और देशों को अपनी अर्थव्यवस्था की रफ्तार काफी कम करनी पड़ी है। तो वहीं दूसरी ओर इस वायरस का फायदा उठाते हुए प्रक्रती अपनी बरमत क भी नजर आ रही है। वायरस के खत्रे की वज़ा से हुए लोगडाउन के दोरान देश में प्रदूशन में लगातार कमी आ रही है। हवा तो साफ होई रही है। साथ-साथ नदियों में भी साफ पानी बह रहा है। 24 तारीख को लोगडाउन का ऐलान होने के बाद से बचपाना मुश्किल था कि साफ कैसे किया जाए इसे। लेकिन लोगडाउन का एफिक्ट देखिए 21 दिनों में यमना कितनी साफ नजर आ रही है। यहां का पानी अचानक ही नीला देखने लगा है। दोस्तों यह सब इसलिए हुआ है क्योंकि सारी फैक्टरीज बंध हैं देश व्यापी लोगडाउन के दौरान वाहन, कारखाने और कार्बन उद्सरजन से जुड़े तमाम माध्यम बंद रहने के कारण पिछले 21 दिनों में दिल्ली सहित अन्यमाहनगरों के वायू प्रदूशन के स्तर में 40-45 प्रतिशत तक की गिरावट दर्ज की गई है। ज तो ये नजारे सिर्फ भारत में ही नहीं है, दुनिया के दूसरे देशों में भी अब पल्यूशन डेट बहुत कम हो गया है। जाए एक समय इटली के वीनस शहर में नदी का पानी कभी साफ साफ दिखाई नहीं देता था, वो आज बिलकुल साफ दिखाई दे रहा है। ज जैसे ही इस वाइरस ने अपना कहर मचाना शुरू किया, वैसे ही इस देश को भी पूरी तरह से लॉकडाउन कर दिया गया। पिछले दो महीनों से इस देश में कोई मूव्मेंट नहीं हो रहा और शायद यही वज़ा है कि यहां का पानी एकदम नीला हो गया है। यही त हर साल 15 दिनों के लिए कंप्लीट लॉकडाउन की वकालत भी लोगों ने करना शुरू कर दिया है। दोस्तों नेचर से बड़ी कोई ताकत नहीं होती। यह बात अब शायद हम इंसानों को समझ में आ गई है। उम्मीद करते हैं कि इस वाइरस के खत्म होने के बाद एक न